Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में Exercise 1.3 के जो आगे के क्वेश्चन है उन्हीं को हम कंटिन्यू करेंगे। इससे पिछली क्लास में हमने Exercise 1.3 स्टार्ट कर दी थी और स्टार्टिंग के पांच क्वेश्चन जो है वो हमारे कंप्लीट हो गए हैं। सो, अभी हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स से। बाकी पिछला वीडियो अगर नहीं देखा है आपने तो ऊपर लिंक मिल जाएगी, ऊपर से लिंक नहीं मिलती है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक मेंशन कर दूंगी। साथ ही जितने चैप्टर हमारे कंप्लीट होते जाएंगे सभी की playlist की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मेंशन कर दूंगी। ठीक है, तो जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है उसमें क्या बोला जा रहा है देखते हैं जरा। Show that f such that minus one to one to R given by f of x equal to x upon x plus two is one one. तो सबसे पहले तो हमको यहाँ पर ये बोला गया है इस क्वेश्चन में कि आप ये शो करिए कि जो हमारा फंक्शन है वो वन वन है और जो फंक्शन है वो डिफाइन यहाँ से यहाँ है, यानी minus one to one to real number, यानी डोमेन ये रहेगा और कोडोमेन रियल नंबर है। ठीक है, तो सबसे पहली चीज हमको ये प्रूव करना है कि ये वन वन है। तो वन वन प्रूव करना तो बड़ा ही आसान है, कोई दिक्कत नहीं है, एक्सरसाइज में हम कर ही चुके हैं पहले भी। सो, अगर फंक्शन को हमको वन वन प्रूव करना है, कहने का क्या मतलब हुआ कि सबसे पहले हम लेंगे x one comma x two belongs to, अब ये हमारा क्या है डोमेन, तो इसी से बिलोंग करेगा। ठीक है, अब if f of x one equal to f of x two, ये हम लेकर चलते हैं और हमको क्या प्रूव करना होता है x one equal to x two. अगर x one equal to x two आ जाता है तो फंक्शन वन वन है और नहीं आता है तो वन वन नहीं है। तो सबसे पहली चीज इसमें यही बोला गया कि इसको वन वन प्रूव करिए, तो हम कर रहे हैं यहाँ पर। तो हमारा फंक्शन है ये, तो हमने लिखा यहाँ पर x upon x plus two, और क्योंकि यहाँ पर x की प्लेस पर x1 है तो यहाँ x1, यहाँ x1 equal to यहाँ f of x two है तो x की प्लेस पर x2, तो x two upon x two plus two. ठीक है, अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लीजिए आप इसका, तो x1 का यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो x one into x two plus two x one equal to x two का यहाँ करेंगे तो x one into x two plus two x two. ठीक है, एक्स वन एक्स टू से x one x two cancel, यहाँ पर बचा two x one equal to two x two, इसमें भी टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से टू से टू कैंसिल होके आ गया x one equal to x two. और जैसे ही x one equal to x two आ गया, इसका क्या मतलब हुआ कि ये जो फंक्शन है ये हमने वन वन प्रूव कर दिया। सो यहाँ पर हम लिखेंगे हेंस एफ इज वन वन। ठीक है, एक चीज इस क्वेश्चन की हो गई। अब आगे हमसे क्या बोला जा रहा है इसको भी देख ही लेते हैं। क्वेश्चन में आगे हमको ये बोला जा रहा है find the inverse of the function.
ये जो फंक्शन हमको गिवन है इसका इनवर्स हमको फाइंड करना है, ठीक है। तो खैर जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा वहां से मैं आपको और अच्छे तरीके से बताऊंगी कि अगर आपको इनवर्स फाइंड करना है या इसका इन्वर्ट, ये फंक्शन इन्वर्टिबल होगा या नहीं, ये हम कैसे देखेंगे। तो दो तरीके हैं, दोनों तरीके में से जो ठीक लगे आप वैसे कर सकते हैं। तो यहाँ आप देखें सबसे पहले वन वन प्रूफ करना था, अब हमको इसका इनवर्स फाइंड करना है। तो क्वेश्चन में हमको डायरेक्टली बोला गया है कि ये जो फंक्शन है इसका आपको इनवर्स फाइंड करना है, मतलब वो इन्वर्टिबल होगा तभी बोल रहे हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं, लेकिन इनवर्स फाइंड करने के लिए फिर भी हम एक बार देख लेते हैं कि ये फंक्शन इन्वर्टिबल होगा या नहीं। तो उसके लिए डेफिनेशन में मैंने आपको क्या बताया था कि अगर कोई फंक्शन इन्वर्टिबल होगा वो उसी कंडीशन में होगा जब उसका गॉफ जो है वो x के इक्वल आ जाए और जो फॉग फाइंड करेंगे वो y के इक्वल आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने आपको invertible function का जो वीडियो है उसमें क्लियर किया था और एग्जाम्पल से भी मैंने समझाया था। तो अगर ये क्लियर नहीं है तो ऊपर लिंक मिल जाएगी invertible function की। तो चलिए मैं बिल्कुल इसको पूरा का पूरा कर रही हूँ कि सबसे पहले हम क्या फाइंड करते हैं, गॉफ फाइंड करते हैं। लेकिन गॉफ फाइंड करने के लिए हमको यहाँ पर अगर इनवर्स फाइंड करना है तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये एक काम खत्म। अब इस फंक्शन का इनवर्स फाइंड करना है तो हमको दिया है कि f of x equal to क्या होता है हमारा y, और इक्वल टू हमको दिया है x upon x plus two. तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि जब भी हम किसी भी फंक्शन का इनवर्स फाइंड करते हैं तो उसमें पहली चीज जो आपको करनी है कि सबसे पहले तो आप f of x equal to y, क्योंकि f of x equal to y ही तो होता है हमारा, ठीक है, हम y भी लेकर चल सकते हैं, और इक्वल टू जो फंक्शन दिया वो हमने लिख लिया है। अब इस पूरे को सॉल्व करके आपको x की वैल्यू फाइंड करना है y के फॉर्म में। तो कैसे करेंगे आप, तो अब इसको सॉल्व करके हमको x की वैल्यू फाइंड करना है। तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर रहे हैं तो ये हो जाएगा x upon x plus two equal to y। इसको सॉल्व करेंगे तो ये x एज इट इज, इसका मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगा तो ये हो जाएगा x y plus x into y और टू इंटू वाई, ठीक है। इसके बाद ये जो एक्स वाई है ये इस तरफ आएगा तो ये हो जाएगा x minus x y equal to two y as it is. दोनों में से x को मनाया तो ये हो जाएगा one minus y equal to two y. इसके बाद x की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी two y upon one minus y. तो x की वैल्यू ये कैसे आई ये मैंने आपको पूरा समझा दिया। अगर आपको लग रहा है तो आप वीडियो को पॉज करके इसको नोट करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर ये x की वैल्यू आ जाएगी x equal to two y upon one minus y. अब ये x के फॉर्म में हमारा फंक्शन इसलिए f ऑफ x है, ये y के फॉर्म में इसलिए जो दूसरा फंक्शन होगा वो हो जाएगा g of y, x x y y, clear, ठीक है। अब मैं ये हटा रही हूँ, बस मैंने आपको ये क्लियर कर दिया कि ये कैसे आया।
ठीक। अब इसके बाद अगर क्वेश्चन में यहाँ तो सिर्फ ये बोला गया कि इसका इनवर्स फाइंड करिए, ठीक है, तो आप डायरेक्ट इनवर्स फाइंड कर सकते हैं, लेकिन जैसा कि हमने invertible function की डेफिनेशन में देखा था कि अगर कोई फंक्शन इन्वर्टिबल है तो वो किस कंडीशन में इन्वर्टिबल है, जब उसका गॉफ जो है वो एक्स के इक्वल आ जाए और फॉग जो है वो वाई के इक्वल आ जाए। तो उस कंडीशन में जो ये हमारा ये वाला फंक्शन रहेगा जो हमने वाई के फॉर्म में फाइंड किया है, ये फंक्शन होगा हमारा इनवर्स फंक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पूरा ही आपको समझा रही हूँ, है ना। तो सबसे पहले अब हम फाइंड करेंगे यहाँ पर गॉफ। तो गॉफ एफ है, एफ के साथ क्या है, एक्स है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है जब आप ये क्वेश्चन कर रहे हैं, तो हो सकता है जब आप देख रहे हैं तो आपको समझ में आ जाए, लेकिन जब आप खुद सॉल्व करेंगे तो शायद हो सकता है कि आपको फिर ये कंफ्यूजन हो कि क्या चीज आएगी यहाँ पर। तो गॉफ है तो यहाँ एफ है, एफ के साथ क्या है, एक्स है, तो एक्स के साथ ही एफ रहेगा, तो एफ ऑफ एक्स, ठीक है। जब फॉग आप फाइंड करेंगे तो ये जी है, तो जी ऑफ वाई, क्योंकि जी ऑफ वाई, ठीक। चलिए तो गॉफ फाइंड करते हैं, तो g of f of x, ठीक है। तो g of f of x की वैल्यू क्या है, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू ये है, तो लिख लीजिए x upon x plus two. इतनी बात क्लियर हुई। अब इसके आगे आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो ये g of y, g of y, तो जी ऑफ वाई का फंक्शन ये है, ठीक है, जी ऑफ वाई ये है, लेकिन यहाँ वाई है, लेकिन वाई की प्लेस पर यहाँ क्या है, x upon x plus two, तो बस इसमें वाई की प्लेस पर ये आपको पुटअप करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको रफली ही बता रही हूँ, बाद में मैं हटा दूंगी, और आपको लेकिन जरूर इसको नोट करके रखना है। मेरे पास जगह की कमी है तो मैं इसका जो पूरा आउटपुट रहेगा वो डायरेक्ट लिख दूंगी, ठीक है। लेकिन कैसे आए ये समझा देती हूँ। तो देखो ये आपका जी ऑफ वाई है, जी ऑफ वाई ये रहा, ठीक है, लेकिन जी वाई की प्लेस पर ये रखेंगे, तो टू वाई की प्लेस पर रखा, ये रख दिया, अपॉन क्या है वन माइनस वाई, तो वन माइनस वाई, वाई की प्लेस पर क्या रखेंगे ये, तो ये हमने रखा x upon x plus two, ठीक है। अब इसको अगर आप सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा two x upon x plus two, इनका एलसीएम लेकर सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा x plus two minus x upon x plus two, denominator में एक्स प्लस टू, डिनोमिनेटर में एक्स प्लस टू, यहाँ प्लस के एक्स से माइनस का एक्स कैंसिल, तो ये बचेगा आपका two x upon two, two से टू कैंसिल, तो ये फाइनली आ गया एक्स। तो मैंने क्या बताया था आपको डेफिनेशन के अकॉर्डिंग कि गॉफ फाइंड करने पे अगर एक्स आ जाता है मतलब आइडेंटिटी फंक्शन, ठीक है, और अभी फॉग भी फाइंड करना है, तो गॉफ जो है ये एक्स कैसे आया, ठीक है, मैं डायरेक्ट यहाँ क्या लिख रही हूँ, x equal to I x, ये कैसे आया ये आपको नोट कर लेना है यहीं पर वीडियो को पॉज करके, ठीक है। अब मैं इसको हटा दूंगी। तो ये हमने क्या करा, ये जो फंक्शन था इसमें y की प्लेस पर ये वैल्यू रखी, इस तरह से सॉल्व किया तो ये x आ गया, ठीक। चलिए अब हम फॉग फाइंड करेंगे, तो अब हम करते हैं फॉग फाइंड, ठीक है। तो f of g of y, g के साथ y है यहाँ पे, ठीक है। तो अब सबसे पहले f of g of y, ठीक, तो ये f as it is, g of y क्या है, जी ऑफ वाई ये है, तो लिख लीजिए two y upon one minus y, clear, ठीक है। अब f of x, f of x ये रहा, तो अभी x की प्लेस पर ये है, तो इस फंक्शन में x की प्लेस पर ये पूरी वैल्यू आएगी। तो अब इसको भी मैं यहाँ पर ही सॉल्व करके बता रही हूँ, तो ध्यान से देखें, और ये चीज़ आपको नोट भी करनी है अपने पास। तो इस फंक्शन में, तो इस फंक्शन में x की प्लेस पर रखेंगे ये, ठीक है, तो न्यूमरेटर में है x, तो x की प्लेस पर हमने रखा two y upon one minus y, ठीक है, अपॉन क्या है x प्लस टू, तो x की प्लेस पर two y one minus y और क्या है प्लस प्लस टू। अब इसको आपको सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने पे देखो न्यूमरेटर तो एज इट इज आ जाएगा two y upon one minus y, ठीक है, डिनोमिनेटर में एलसीएम लेके सॉल्व होगा तो ये आ जाएगा two y one minus y का मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two y minus two, two minus two y, sorry two minus two y, two का मल्टीप्लाई वन में टू, टू का मल्टीप्लाई माइनस वन में माइनस टू वाई, और डिनोमिनेटर में रहेगा वन माइनस वाई, डिनोमिनेटर के वन माइनस वाई से डिनोमिनेटर का one minus y cancel, plus के टू वाई से माइनस का टू वाई कैंसिल, ठीक है, हम्म, two into one two, two into minus y two y, तो टू वाई से टू वाई कैंसिल, अब बचा क्या टू वाई अपॉन टू, तो टू वाई अपॉन टू में क्या होगा, टू से टू कैंसिल होके क्या आ जाएगा वाई। कहने का क्या मतलब हुआ कि ये इक्वल टू आ गया वाई। ये कैसे आया ये भी मैंने आपको क्लियर कर दिया, और ये आपको पूरा सॉल्यूशन में शो करके बताना है कि कैसे आया, ठीक है, तो ये मैंने क्लियर कर दिया। तो कहने का मतलब ये है कि हमने गॉफ भी फाइंड कर लिया, फॉग भी फाइंड कर लिया। गॉफ फाइंड करने पे हमको एक्स मिल गया, फॉग फाइंड करने पे हमको वाई मिल गया, मतलब ये फंक्शन जो है ये invertible function है और इसका जो इनवर्स फंक्शन है वो रहेगा ये, ठीक है। सो यहाँ पर हम लिखेंगे सो एफ इज इन्वर्टिबल, ठीक है, एंड जी सच दैट, और जो ये फंक्शन है हमारा ये कहाँ से कहाँ तक होगा, R two minus one to one, R two minus one to one, उल्टा होता है ना ये। अगर हमारा फंक्शन जो है यहाँ से यहाँ हो रहा है डिफाइन, तो इसका जो invertible function होगा वो are to यहाँ होगा। अब इसके बाद जो हमारा फंक्शन जी ऑफ वाई है, या फिर उसको हम कह सकते हैं एफ इनवर्स, वो क्या हो जाएगा ये, ठीक, जो हमने वाई के फॉर्म में फाइंड करा, two y upon one minus y. लेकिन एक चीज का ध्यान रखें, अगर यहाँ पर y की वैल्यू वन आ जाती है तो ये क्या हो जाएगा डिनोमिनेटर में जीरो, इसलिए यहाँ पर हम लिखेंगे y is not equal to one.
बस बात खत्म, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्स था उसमें हमको बोला गया था कि जो फंक्शन है वो वन वन प्रूव करिए, तो हमने वन वन प्रूव कर दिया। वन वन प्रूव करना तो कोई इतनी बड़ी डील नहीं थी, ठीक है। इसके बाद हमको बोला गया था कि ये जो फंक्शन है इसका इनवर्स फंक्शन फाइंड करिए, ठीक है। तो हमने क्या किया, सबसे पहले जो फंक्शन था वो लिखा, यहाँ से इसको सॉल्व करके हमने इसको वाई के फॉर्म में लिखा, फिर गॉफ फाइंड किया, फॉग फाइंड किया, गॉफ फाइंड करने पे एक्स मिल गया, फॉग फाइंड करने पे वाई मिल गया, जिससे ये फंक्शन इन्वर्टिबल हो गया। और ये जो होता है ना, ये यही होता है हमारा इनवर्स फंक्शन, अगर गॉफ और फॉग की वैल्यू जो हमको चाहिए होती है वो आ जाती है तो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हो गया है, नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये हमारा next question, question number seven. तो देखिए इस क्वेश्चन को मैं बड़े ही आराम से समझाऊंगी आपको, दो तरीके हैं, बाकी के जो क्वेश्चन रहेंगे फिर उनको हम फटाफट से करेंगे। तो देखिए इस क्वेश्चन में हमको ये बोला जा रहा है कि जो हमारा फंक्शन है वो are to are define है, मतलब real number to real number, ठीक है। Given by f of x equal to four x plus three, ये हमारा फंक्शन है। हमको बोला जा रहा है show that f is invertible. हमको ये क्लियरली बोला गया है कि ये इन्वर्टिबल है, ये आप शो करिए, ठीक है। इसके बाद हमको बोला है find the inverse of f, और एफ का इनवर्स भी फाइंड करिए। तो एफ को इन्वर्टिबल शो करने के दो तरीके हैं, एक तो आपकी डेफिनेशन कि गॉफ को आप इक्वल टू एक्स प्रूव कर दो, मतलब आइडेंटिटी फंक्शन, और इसके बाद फॉग को आप वाई के इक्वल प्रूव कर दो, तो ये जो फंक्शन है ये इन्वर्टिबल प्रूव हो जाएगा। और जो आप वाई के फॉर्म में फंक्शन आप फाइंड करेंगे, जैसे अभी हमने पिछले क्वेश्चन में किया था x इक्वल टू वाई के फॉर्म में हमने फंक्शन फाइंड किया था जी वाई, वो आपका इन्वर्टिबल फंक्शन होगा। दूसरा तरीका ये है कि आप इस फंक्शन को वन वन भी प्रूव करो, ऑन टू भी प्रूव करो, तो फंक्शन क्या हो जाएगा, इन्वर्टिबल। और इसके बाद ये जो फंक्शन है आपका दिया हुआ है इसको वाई के फॉर्म में आप लिख दो तो वो आपका हो जाएगा invertible, sorry inverse of function. तो दोनों तरीके हैं, जो तरीका आपको ठीक लगता है आप वैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को मैं दो तरीके से आपको सॉल्व करके बताऊंगी, जो तरीका आपको ठीक लगे आप वैसे कर सकते हैं आपके आगे के किसी भी क्वेश्चन को, ठीक है, क्लियर। चलिए तो सबसे पहले हमको क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि ये जो फंक्शन है ये है और हमको प्रूव करना है इन्वर्टिबल है। तो इसके डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जो बोला जा रहा है मैं अभी उस तरीके से कर रही हूँ, ठीक है। तो डेफिनेशन में सबसे पहले तो हमने यहाँ पर फंक्शन हमको दिया है फोर एक्स प्लस थ्री, जो कि f such that R to R defined है, ठीक है। तो पहला काम हमारा क्या होता है कि हमारा ये जो फंक्शन है हमने लिखा f of x equal to, हमने लिखा y equal to four x plus three, और फिर इसको सॉल्व करके, इसको सॉल्व करके हम x की वैल्यू फाइंड करते हैं, ठीक है। x की वैल्यू यहाँ से कैसे फाइंड करेंगे हम, x इक्वल टू ये हो जाएगा y minus three upon four, y यहाँ है, ये प्लस का थ्री इस तरफ आके माइनस का थ्री, और x के मल्टीप्लाई में फोर, तो ये आ गया डिवाइड में। ये क्या हो जाएगा हमारा दूसरा function g of y। G of y क्यों, क्योंकि ये y के फॉर्म में है, ठीक है, तो ये आ गया। और ये कहाँ से कहाँ तक डिफाइन रहेगा, g such that R to R. यहाँ से यहाँ हमारा फंक्शन डिफाइन हो रहा है तो इसका इन्वर्टिबल यहाँ से यहाँ डिफाइन होगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, सेम ही आपका डोमेन को डोमेन है तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद हमको क्या करना है, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हम क्या फाइंड करेंगे, गॉफ फाइंड करेंगे। तो एफ के साथ एक्स, क्योंकि एफ के साथ एक्स है, equal to g of f of x. तो g of f of x क्या है हमारा, एफ ऑफ एक्स रहा ये फोर एक्स प्लस थ्री, तो यहाँ रख देंगे फोर एक्स प्लस थ्री। अब यहाँ पर हमको जी ऑफ वाई की वैल्यू फाइंड करना है, तो जी ऑफ वाई है ये, इसमें y की प्लेस पर ये रखेंगे क्योंकि यहाँ y है बट y की प्लेस पर यहाँ क्या है फोर एक्स प्लस थ्री, तो यहाँ पर y की प्लेस पर हम पुटअप करेंगे फोर एक्स प्लस थ्री, तो चलिए कर देते हैं। तो ये देखो ये क्या है y, y की प्लेस पर पुटअप करा फोर एक्स प्लस थ्री, सिर्फ y की प्लेस पर, ये minus three as it is, upon में जो फोर है एज इट इज। क्लियर, ठीक है। अब प्लस के थ्री से माइनस का थ्री कैंसिल, बचा क्या four x upon four, four x upon four, four से फोर कैंसिल होके ये आ गया एक्स, जो कि है आई एक्स, ठीक है, आइडेंटिटी, ठीक। तो मतलब गॉफ फाइंड करने पे तो एक्स मिल गया, अब फॉग फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। तो f of g of y, तो मैं डायरेक्ट लिखी हूँ f of g of y, तो जी ऑफ वाई क्या है रहा ये, तो हमने लिखा y minus three upon four, ठीक है। अब f of x, f of x रहा ये, इसमें x की प्लेस पर रखेंगे ये, क्योंकि यहाँ पर एफ ऑफ एक्स की प्लेस पर ये है, तो यहाँ पर x की प्लेस पर रखेंगे ये। तो ध्यान से देखें, फोर रखा हमने, x की प्लेस पर रखेंगे ये, तो ये हमने रखा y minus three upon four, four x की प्लेस पर y minus three upon four plus का थ्री एज इट इज। अब इस फोर से ये फोर कैंसिल, क्या बचा यहाँ पर y माइनस थ्री और प्लस का थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल, आ गया y आई वाई, ठीक है। तो गॉफ फाइंड करने पे x मिल गया, फॉग फाइंड करने पे y मिल गया, इसलिए जो हमारा फंक्शन है सो एफ इज, या फिर आप पूरा लिख लीजिए यहाँ पर कि सिंस, जितना सिस्टमेटिक करेंगे उतना बेटर है, since gof equal to x equal to I x and fog equal to y equal to I y, so f is invertible. इसलिए जो हमारा फंक्शन एफ है वो इन्वर्टिबल है, और इसका इनवर्स फंक्शन मैं यहाँ लिख रही हूँ। बात आ गई समझ में? सबसे पहले y equal to x equal to find कर लो, फिर गॉफ फॉग फाइंड कर लो। अगर गॉफ x आ गया, फॉग y आ गया, तो यहाँ पर इस तरह से लिख के f is invertible and Inverse of f is g of y equal to f inverse of y equal to, ये रहा हमारा फंक्शन, ये y minus three upon four. समझ में आ गई बात क्लियरली? इस तरह से आपको क्वेश्चन करना है। तो ये एक तरीका है जब आप डेफिनेशन के अकॉर्डिंग सॉल्व कर रहे हैं तब। और एक और चीज़ हमने क्या देखी है कि अगर कोई फंक्शन इन्वर्टिबल है तो वो वन वन ऑन टू भी होगा, और अगर वन वन ऑन टू है तो वो इन्वर्टिबल भी होगा। तो इसी को सॉल्व करने का मैं दूसरा तरीका भी आपको बता रही हूँ, तो अगर वो आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, अदरवाइज वीडियो को आप आगे बढ़ा के देख सकते हैं, ठीक है। तो अब इसको आगे देखें तो वही है कि अगर इन्वर्स फाइंड करना है तो सबसे पहले तो हम वही f of x equal to y equal to four x plus three और g of y equal to x equal to y minus three upon four, ये तो लिख ही लेना है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए डेफिनेशन के अकॉर्डिंग नहीं, लेकिन अगर जो चीज़ हमने समझी थी कि अगर कोई फंक्शन वन वन ऑन टू होगा तो वो इन्वर्टिबल भी होगा, तो इसी फंक्शन को आप वन वन ऑन टू प्रूव कर दीजिए, ये जो फंक्शन है ये इन्वर्टिबल प्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको वन वन प्रूव करेंगे। तो हमारा जो फंक्शन है ये फोर एक्स प्लस थ्री है, तो सबसे पहले हम दो एलिमेंट लेंगे, x one plus x two belongs to real number, क्योंकि ये जो फंक्शन है ये are to are define है, यहाँ से एक्स बिलोंग करेगा, यहाँ से वाई, ठीक है। तो अगर वन वन प्रूव करते हैं तो हम लेकर क्या चलते हैं कि f of x one equal to क्या होगा, एफ ऑफ एक्स टू, और यहाँ पर जो फंक्शन है फोर एक्स प्लस थ्री, तो ये हम लेंगे four x one plus three equal to four x two plus three, ठीक है। प्लस थ्री से ये प्लस का थ्री कैंसिल, उस तरफ जाएगा तो माइनस का वैसे भी कैंसिल होगा ही, बचेगा क्या four x one equal to four x two, four से four cancel, x one equal to x two आ गया बस। सो ये जो फंक्शन है ये वन वन प्रूव हो गया। अब ऑन टू की बात करते हैं, तो फंक्शन को ऑन टू प्रूव करने के लिए हम क्या करते हैं, हम लेते हैं y equal to f of x या फिर f of x equal to y, ठीक है। और जो y है ये किसको बिलोंग करेगा, हमारे कोडोमेन को, कोडोमेन हमारा है आर, ठीक है। अब इसके बाद एफ ऑफ एक्स हमारा कितना है, four x plus three, four x plus three equal to y. यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड करते हैं तो एक्स की वैल्यू हम फाइंड कर लेते हैं, तो ये वही आएगा y minus three upon four equal to x, ठीक है, या फिर x equal to y minus three upon four, ठीक है। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर आप कोई भी रियल नंबर पुटअप करेंगे तो एक्स की प्लेस पर भी आपको एक रियल नंबर ही मिलेगा। और इसको चेक करने का एक तरीका और है कि आप अपने फंक्शन में ये जो एक्स की वैल्यू आई है इसको पुटअप करके देख लो, तो आपको पता चल जाएगा कि ऑन टू है या नहीं। तो ये तरीका मैंने शायद आपको तब नहीं बताया था, अब बता दे रही हूँ कि यहाँ पर देखो ये हमारा फंक्शन है f of x equal to क्या है, four x plus three, x equal to ये आप पुटअप कर दो एक्स की प्लेस पर, तो फोर, एक्स की प्लेस पर ये पुटअप करा y minus three upon four, Four x plus three upon क्या है, अपॉन में तो कुछ है ही नहीं, सॉरी। तो इस फोर से ये four cancel, y minus three plus three, three से थ्री कैंसिल, क्या आ गया y, ठीक है। तो f of x equal to क्या आ गया y, मतलब ये क्या आ गया आइडेंटिटी फंक्शन आई वाई, ठीक है। तो इससे भी ये प्रूव आप कर सकते हैं ऐसा रख के कि ये ऑन टू है। तो सीधी सी बात है कि y की प्लेस पर आप कोई भी रियल नंबर रखेंगे तो x की प्लेस पर भी एक रियल नंबर मिलेगा, मतलब यहाँ पर जो इमेज है उसके लिए प्री इमेज है डोमेन में, ठीक है, इसीलिए ये ऑन टू भी है, ठीक है। सो यहाँ पर हम लिखेंगे so every element in codomain have pre-image in domain, so f is onto. अब जब फंक्शन वन वन भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, तो ये इन्वर्टिबल होगा ही होगा। तो हम यहाँ पर वही लिखेंगे कि f is one one और ऑन टू को एक साथ क्या बोलते हैं हम, बाइजेक्टिव। तो f is bijective, so f is invertible, ठीक है। और लास्ट में जो इनवर्स फंक्शन है वो आपका क्या होगा, ये होगा। तो पिछले पार्ट में यानी कि इसका जो पहला तरीका था उसमें मैंने आपको लिख के बताया था, वैसे आपको लिख देना है कि हाँ भाई ये इनवर्स फंक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो तरीके हैं। अगर आपको ये बोला जाता है कि ये इन्वर्टिबल है या नहीं, तो आप डेफिनेशन के अकॉर्डिंग गॉफ फॉग फाइंड भी कर सकते हैं, और अगर चाहें तो वन वन ऑन टू से भी आप प्रूव कर सकते हैं कि ये इन्वर्टिबल है। इसका इनवर्स फंक्शन आपको यहाँ एफ ऑफ एक्स से ही मिलेगा, वाई के फॉर्म में आप फाइंड कर दीजिए, यही आपका रहेगा उस पर्टिकुलर फंक्शन का इनवर्स। लेकिन कंडीशन आपको पता है कि फंक्शन वन वन ऑन टू होना चाहिए तब वो इन्वर्टिबल होगा, या फिर गॉफ एक्स आना चाहिए, फॉग वाई आना चाहिए तब, ठीक है। तो दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए, जो तरीका आपको ठीक लगे आप उससे कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम देखेंगे next question, question number eight. तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, मैं क्वेश्चन नहीं लिख रही हूँ यहाँ पे। सो क्वेश्चन में बोला जा रहा है consider f such that r plus two four infinite. अब देखिए यहाँ पर मैंने इसको लिखा है, तो देखें जो फंक्शन है वो कहाँ से कहाँ तक डिफाइन है, आर प्लस। तो देखिए जो हमारे रियल नंबर होते हैं उनको हम कैपिटल आर से डिनोट करते हैं। अब जो रियल नंबर होते हैं उनमें पॉजिटिव नंबर भी होते हैं, नेगेटिव नंबर भी होते हैं, ठीक है। तो आपको पता है कि जो पॉजिटिव नंबर होते हैं उनको आर प्लस से हम शो करते हैं, और जो नेगेटिव रियल नंबर होते हैं उनको आर माइनस से शो करते हैं, ठीक है। तो यहाँ आर प्लस का मतलब है कि रियल नंबर लेकिन पॉजिटिव रियल नंबर, ठीक है। तो R plus two four comma infinite. अब ये जो चीज़ है ये तो आप पहले ही पढ़ चुके हैं क्लास इलेवेंथ में, ठीक है। इंटरवल्स मैंने आपको समझाए थे, ओपन इंटरवल, क्लोज इंटरवल। तो यहाँ पर यह है क्लोज इंटरवल, मतलब कि यहाँ पर फोर इंक्लूड है और फोर से सारे के सारे बड़े नंबर कहाँ तक जा रहा है ये, इनफाइनाइट तक, ठीक है। तो फोर से बड़े five six seven and so on कहाँ तक, इनफाइनाइट तक इसमें नंबर इंक्लूड है। फोर से छोटे कोई भी नंबर इसमें इंक्लूड नहीं है कोडोमेन में, क्योंकि ये हमारा डोमेन है, ये हमारा कोडोमेन है। कोडोमेन में जो एलिमेंट है वो फोर और फोर से बड़े नंबर है, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई। चलिए, तो हमको यही बोला जा रहा है। इसके बाद बोला जा रहा है show that f is invertible with the inverse f inverse of f is given by f inverse y equal to root y minus four. तो यहाँ पर क्वेश्चन में हमको ये चीज दिया है कि एफ इनवर्स ये है, लेकिन हमको प्रूव करना है कि एफ इनवर्स वो होगा। तो f inverse y equal to f inverse y equal to under root of y minus four, ये एफ इनवर्स होगा, ये हमको प्रूव करना है और हमको ये भी बताना है कि एफ इन्वर्टिबल होगा, ठीक है। और आगे बोला जा रहा है where R plus is the set of all non negative real number. तो नॉन नेगेटिव रियल नंबर मतलब कि जो भी नेगेटिव नंबर है उनको हटा के सारे के सारे जो नंबर है वो नंबर आर प्लस के अंदर आएंगे। तो जीरो से लेके one two three and so on जो सारे पॉजिटिव नंबर हमारे रियल नंबर हैं और बीच में डेसिमल नंबर भी हो, वो सारे नंबर इस सेट में आएंगे आर प्लस में। बस पॉजिटिव होनी चाहिए, नेगेटिव नहीं होने चाहिए, ठीक। तो आर प्लस का मतलब तो ये हो गया। तो सबसे पहली चीज तो इस फंक्शन को हमको प्रूव करना है कि इन्वर्टिबल है। दूसरी चीज प्रूव करना है कि जो एफ इनवर्स होगा वो ये होगा। तो इन्वर्टिबल प्रूव करने के दो तरीके हैं, आपको जो ठीक लगता है आप वो करिए। मैं डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ही करा रही हूँ, गॉफ और फॉग फाइंड करके, ठीक। तो सबसे पहले हमारा जो फंक्शन है equal to y equal to x square plus four, ये कहाँ से कहाँ तक डिफाइन है, f such that r plus two, ठीक। तो ये हमारा फंक्शन है। अब हमको जी ऑफ वाई फाइंड करना है इक्वल टू एक्स, तो इसको सॉल्व करना है। इसको मैं रफली आपको सॉल्व करके बता देती हूँ। एक्स स्क्वायर प्लस फोर, ठीक है, तो ये प्लस फोर इस तरफ आएगा तो माइनस का four equal to x square, square इस तरफ आएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू ये आएगी, ठीक है। तो x equal to under root of y minus four, और ये कहाँ से कहाँ तक डिफाइन होना चाहिए, g such that four comma infinite to R plus. तो अब आपको समझ में आया होगा कि ये जो कोडोमेन है ये फोर कॉमा जीरो क्यों होगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर देखें ये क्या है, स्क्वायर रूट, ठीक है। और अगर मान लीजिए यहाँ पर फोर से कोई भी छोटी वैल्यू आती, तो मान लीजिए अगर फोर से कोई छोटी वैल्यू यहाँ रखते तो थ्री आता, थ्री माइनस फोर ये हो जाता नेगेटिव वन रूट के अंदर, तो ये रियल नंबर होता क्या? नहीं, ये हो जाता आपका इमेजिनरी नंबर, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर इस चीज को आपको ध्यान से देखना है कि फोर से फोर और फोर से सारी बड़ी वैल्यू, तो फोर अगर आया तो फोर माइनस फोर तो जीरो हो जाएगा, फोर से बड़ी वैल्यू तो यहाँ पर आएगा फाइव माइनस वन, मतलब रूट के अंदर कोई नेगेटिव नंबर नहीं आएगा अगर जो हमारा फंक्शन वो यहाँ से यहाँ डिफाइन है तो। इसीलिए ये रीजन है कि जो हमारा कोडोमेन है यहाँ पर फंक्शन के लिए वो ये था। अब इस जो हमारा y के फॉर्म में जो फंक्शन है वो यहाँ से यहाँ डिफाइन है, तो इसका डोमेन ये हो गया, मतलब y की वैल्यू यहाँ से बिलोंग करेगी, ठीक है। तो हमको एक रियल नंबर मिलना चाहिए तभी जाके तो फंक्शन डिफाइन होगा, अदरवाइज कहाँ से होगा, ठीक, क्लियर। चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब हमको क्या फाइंड करना है, सबसे पहले गॉफ, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है, g of f of x, ठीक। तो चलिए करते हैं g of f of x. अब एफ ऑफ एक्स हमारा कितना है, x square plus four equal to, अब जी ऑफ वाई, तो जी ऑफ वाई रहा ये, लेकिन y की प्लेस पर क्या है ये, तो यहाँ पर y की प्लेस पर ये रखेंगे। तो सबसे पहले स्क्वायर रूट लगाइए, y की प्लेस पर रखना है हमको एक्स स्क्वायर प्लस फोर, और ये जो माइनस का फोर है ये एज it is, clear, ठीक है। चलिए इसके बाद माइनस फोर से प्लस का फोर कैंसिल, ये आ जाएगा रूट एक्स स्क्वायर, तो ये आ जाएगा प्लस माइनस एक्स, लेकिन माइनस को हम हटाएंगे। रीजन क्या है कि y की वैल्यू ये रखने पे हमको ये मिलना चाहिए, ठीक है ना, क्योंकि हमारा ये वाला जो फंक्शन है y वाला, क्योंकि ये जी ऑफ y है, वैल्यू रखी तो ये पॉजिटिव होना चाहिए, तो पॉजिटिव रियल नंबर, यहाँ पर भी सारे पॉजिटिव नंबर हैं, यहाँ पर भी सारे पॉजिटिव नंबर हैं, इसलिए हम माइनस को नेग्लेक्ट यहाँ पर कर देंगे। कहने का मतलब हुआ कि ये आ जाएगा आपका x, ठीक है, मतलब ये आ गया आई एक्स। तो माइनस को क्यों हटाया, क्योंकि यहाँ पर भी सारे पॉजिटिव नंबर हैं, यहाँ पर भी सारे पॉजिटिव नंबर हैं, ठीक। चलिए तो ये आ गया। अब फॉग फाइंड करते हैं, तो f of g of y equal to f of g of y, तो जी ऑफ वाई रहा ये रूट वाई माइनस फोर। अब ये क्या है एफ ऑफ एक्स, तो एफ ऑफ एक्स रहा ये, यहाँ पर एक्स की प्लेस पर रखेंगे ये, तो एक्स स्क्वायर है लेकिन एक्स है हमारा square root y minus four, तो x square, x square plus four, square से रूट कैंसिल, तो ये आ जाएगा y minus four plus four, minus four से प्लस फोर कैंसिल होके y बचेगा, तो ये हो जाएगा आई वाई, बात खत्म। गॉफ फाइंड करने पे x मिल गया, फॉग फाइंड करने पे y मिल गया, तो ये हो जाएगा हमारा invertible functions. तो since gof equal to x equal to I x and Fog equal to y equal to I y, so f is invertible. Function invertible हो गया और इसका जो इनवर्स फंक्शन है वो क्या हो जाएगा ये, ठीक है। And hence inverse of f is given by g of y equal to f inverse y equal to under root y minus 4, जो कि कहाँ से कहाँ तक डिफाइन है। आप यहाँ f इनवर्स लिख लो, g लिख लो, बात एक ही है, ठीक है। g of y f inverse g such that 4 comma infinite to r plus, बात खत्म। समझ में आई बात, ठीक है। तो हमको ये प्रूव करना था कि जो हमारा इनवर्स फंक्शन है वो ये होगा। तो सबसे पहले हमने क्या करा भाई, वही कहानी कि f of x equal to y equal to ये, फिर इसको सॉल्व करके x इक्वल टू वाई के फॉर्म में हमको जी ऑफ वाई फाइंड करना है, ठीक है। इसके बाद हमने क्या किया, गॉफ फाइंड किया, फॉग फाइंड किया। गॉफ में क्या हुआ कि प्लस माइनस एक्स आ रहा था, लेकिन यहाँ पर भी हमारे सारे पॉजिटिव नंबर हैं, यहाँ पर भी सारे पॉजिटिव नंबर हैं, इसलिए हमने माइनस को हटा दिया, तो ये आ गया। इसके बाद फॉग से वाई आ गया, और क्योंकि गॉफ एक्स फॉग वाई, इसलिए ये इन्वर्टिबल होगा और ये इसका इन्वर्टिबल फंक्शन रहेगा। ये हमने यहाँ पर प्रूव कर दिया, यही प्रूव करना था, कर दिया, ठीक, क्लियर। क्वेश्चन नंबर 8 में बस इतना ही बोला था, हाँ बस इतना ही बोला था। तो क्वेश्चन नंबर 8 हो गया है कंप्लीट, नोट कर लीजिए आप। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में बोला गया है एफ सच दैट, फंक्शन लिखते हैं कहाँ से कहाँ डिफाइन है हमारा, f such that R plus, यानी कि वही नॉन नेगेटिव रियल नंबर है ना, टू माइनस फाइव टू इनफाइनाइट। तो बात वही है कि माइनस फाइव और इससे सारे बड़े number given by f of x. Function हमको दिया है nine x square plus six x minus five, show that f is invertible with f inverse y. अब यहाँ पर भी हमको पहली चीज तो ये बताना है कि ये इन्वर्टिबल है और इसका जो इनवर्स है वो क्वेश्चन में दिया है और हमको प्रूव करना है कि वो इसका इनवर्स फंक्शन है। F inverse y equal to root y plus six minus one upon three, ये होगा आपका एफ इनवर्स, ये हमको प्रूफ करना है, ठीक है। तो चलिए करते हैं।
तो देखिए ये जो इस तरह के क्वेश्चन है, जैसे कि अब ये जो फंक्शन आया है हमारा, ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो यहाँ से आप x की वैल्यू कैसे फाइंड करें, ठीक है। तो इसके लिए ज़रूरी है, देखो दो चीज़ें आप कर सकते हैं, दोनों तरीके मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर आप x की वैल्यू y के फॉर्म में कैसे फाइंड करेंगे। तो दोनों तरीके आप ध्यान से समझ लें। पहला तरीका तो ये है कि क्लास टेंथ में आपने कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड पढ़ी है, ठीक है, उससे भी कर सकते हैं। दूसरी चीज़, आप आपका जो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला होता है ना, x equal to minus b plus minus b square minus four a c upon two a, उससे भी कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए क्या है कि इसको इक्वल टू आप y रखेंगे तो ये हो जाएगा आपका y equal to nine x square plus six x minus five, ऐसे करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे आप, ये हो जाएगा nine x square plus six x minus five और minus y equal to zero. तो इस तरह से ये बनेगी आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ए बी और सी की वैल्यू आपको मिल जाएगी, और आप चाहें तो ये रहेंगे minus five minus one minus sign common लेके इनको ब्रैकेट के अंदर आप लिख लेंगे, तो ये हो जाएंगे फाइव प्लस वाई। तो ए बी सी की वैल्यू रख के आपको एक्स की वैल्यू यहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। और एक तरीका ये है, मुझे ये तरीका ज़्यादा सिंपल लगा इसलिए मैं इससे आपको बता रही हूँ। अगर आपको लगता है तो आप फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, ठीक। चलिए, तो सबसे पहली चीज़ इन्वर्टिबल प्रूव करना है, और हमको ये भी प्रूव करना है कि जो इनवर्स फंक्शन होगा इस फंक्शन का वो ये रहेगा, ठीक है। तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर करने के लिए सबसे पहले तो हमने क्या लिखा, f of x equal to y equal to nine x square plus six x minus five, ठीक है। ये हमारा फंक्शन है जो कहाँ से कहाँ तक डिफाइन है, f such that R plus two close interval minus five to infinite open interval, ठीक है, क्लियर। अब देखिए, अब आप सॉल्व करते हैं इसको, तो यहाँ पे क्या करते हैं हम, g of y equal to, तो इसको मैं पूरा आपको रफली बता दे रही हूँ, इसको आप चाहें तो साइड में करके रख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, nine x square plus six x minus five equal to क्या है आपका ये वाई, ठीक है। तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर, क्योंकि देखो ये नाइन है तो ये थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स का होल स्क्वायर यानी ए स्क्वायर हो गया, ये टू ए बी हो जाएगा। लेकिन बात ये है कि यहाँ हो जाएगा two into three x into one, two a b. कहने का मतलब ये है कि जो दूसरा नंबर है वो बी वन रहेगा हमारा, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर हमको वन ऐड करना पड़ेगा। अब वन ऐड करेंगे तो वन को हमको सब्ट्रैक्ट भी करना होगा, ठीक है। तो हमने वन को ऐड कर लिया, वन पे हम स्क्वायर भी लगा देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो वन को हमने ऐड कर दिया, वन को सब्ट्रैक्ट कर दिया, माइनस फाइव हमारा as it is equal to में वाई एज इट इज चल रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि a square plus two a b plus b square, यहाँ से लेके यहाँ तक तो हमारा होल स्क्वायर बन गया, किसका, थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, तो थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर बन गया, माइनस फाइव माइनस वन हो गया minus six equal to y.
बात आ रही समझ में? ठीक है, और इस चीज़ को आप अपने पास नोट करके रखना ताकि कभी आप आगे रिवीजन करें तो आपको समझ में आ जाए कि ये हमने कैसे किया था। ठीक है, तो यहाँ पर हमने इसको करा थ्री एक्स का होल स्क्वायर और इसको हमने टू ए बी के फॉर्म में तोड़ दिया, two into three, two three ज़ा सिक्स होता है। ठीक है, और इंटू वन लगा दो, वन लगाने से कोई दिक्कत है नहीं मल्टीप्लीकेशन में। कहने का मतलब ये हो कि ये हो गया टू, ये हो गया ए और बी हमारा वन होना चाहिए, तो वन को हमने ऐड करा, वन को सब्ट्रैक्ट करा, वन पे अगर स्क्वायर लगा दोगे तब भी वन ही रहेगा। ठीक है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक तो ये हमारा बन गया थ्री एक्स प्लस वन का whole square, minus one minus five हो गया माइनस सिक्स। और एक चीज़ का ध्यान रखें, प्लस वन किया तो माइनस वन भी किया बैलेंस करने के लिए, इक्वल टू वाई। ये हो गया हमारा थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर इक्वल टू ये सिक्स उस तरफ जाके प्लस का हो जाएगा वाई प्लस सिक्स। ठीक, अब ये जो स्क्वायर है उस तरफ जाके रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, तो three x plus one equal to, या फिर मैं यहीं के यहीं कर देती हूँ, ये स्क्वायर जो है ये इस तरफ आके रूट में कन्वर्ट हो गया और ये थ्री एक्स इक्वल टू हो जाएगा रूट वाई प्लस सिक्स और ये प्लस का वन उस तरफ जाके माइनस का वन, थ्री मल्टीप्लाई में तो ये आ जाएगा डिवाइड में यहाँ से हटके। तो कैसे हुआ ये आपको समझ में आ गया कि एक्स की वैल्यू हमने कैसे फाइंड करी, कंप्लीटिंग द स्क्वायर जो मेथड है हमारी, जो क्लास टेंथ में भी हम पढ़ चुके हैं, ये मेथड हमने यहाँ पर यूज करी है। ठीक है, तो बस यहाँ पर g of y equal to x equal to क्या आ गया हमारा root y plus six minus one upon three. ठीक, और ये कैसे आया ये आप नोट करके अपने पास रख लीजिए, बाकी अब मैं इसको हटा रही हूँ। ठीक, सो ये आ गया हमारा, ये कहाँ से कहाँ तक डिफाइन रहेगा, g such that minus five infinite to R plus. ठीक, क्लियर। अब इसके बाद हम इसको इन्वर्टिबल प्रूफ करेंगे, तो गॉफ और फॉग, तो हम सबसे पहले गॉफ फाइंड करेंगे, g of f of x, clear. ठीक है, so g of f of x, तो एफ ऑफ एक्स हमारा क्या रहा, ये रहा। ठीक है, तो g of f of x, f of x है ये, तो ये आ जाएगा nine x square plus six x minus five. ठीक है, अब इसके बाद क्या है, जी ऑफ वाई, तो जी ऑफ वाई रहा ये। ठीक है, तो मैं इसको पूरा आपको सॉल्व करके बता रही हूँ, आप वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिएगा, बाद में मैं इसको हटा दूंगी क्योंकि मेरे पास जगह की थोड़ी कमी है। ठीक है, आया कैसे वो मैं आपको पूरा एक्सप्लेन कर रही हूँ। सो अब ध्यान दें, यहीं पर बताती हूँ जी ऑफ वाई, तो जी ऑफ वाई रहा ये, इसमें वाई की प्लेस पर ये रखना है। ठीक है, तो ये रहा रूट वाई की प्लेस पर ये, तो nine x square plus six x minus five, y की प्लेस पर रख दिया ये पूरी value, plus six as it is, इसके बाद ये माइनस वन हमारा as it is upon three.
बात समझ में आई? ठीक है, तो अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो अब ध्यान दें आप, यहीं के यहीं मैं आपको बता रही हूँ कि nine x square plus six x, six में से फाइव माइनस होगा तो यहाँ क्या बचेगा वन। तो इन दोनों को सॉल्व करके मैं हटा रही हूँ, अगर आपको लग रहा है तो आप वीडियो को पॉज करके नोट कर लें। सिक्स में से फाइव माइनस करेंगे तो यहाँ आ जाएगा हमारा प्लस का वन, ठीक, और ये माइनस वन तो हमारा बाहर है ना, रूट के बाहर है, तो प्लस का वन आ गया। अब ये किसका होल स्क्वायर बन रहा है, थ्री एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। आप ध्यान दें, ये हो जाएगा थ्री एक्स का whole square plus two into three x into one, two a b plus one का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपका रूट के अंदर थ्री एक्स प्लस वन का whole square minus one as it is upon में थ्री एज इट इज, ठीक है। रूट से स्क्वायर कट गया, बचा क्या आपके पास three x plus one minus one upon three, ठीक है, प्लस वन से माइनस वन कट गया तो three x upon three, three से थ्री कैंसिल होके क्या बचा एक्स। तो कहने का मतलब हुआ कि गॉफ जो है वो आपका एक्स आ गया है, आ गया है, ठीक है। तो गॉफ एक्स आ गया। अब फॉग फाइंड करेंगे और आपको इसको नोट करना है, आप नोट कर लीजिए, मैं डायरेक्ट यहाँ पर लिख रही हूँ gof equal to x equal to I x, ठीक, आप नोट कर लीजिए। अब मैं इसको हटा रही हूँ। अब हम करेंगे फॉग, तो f of g of x, तो जी ऑफ और sorry f of g of y, तो जी ऑफ वाई है ये root y plus six minus one upon three, ठीक है, जी ऑफ वाई। अब इसके बाद एफ ऑफ एक्स, तो एफ ऑफ एक्स रहा ये, इसमें एक्स की प्लेस पर आपको ये रखना है। तो देखें जरा नाइन एक्स स्क्वायर, तो इस पे अगर आप स्क्वायर लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा root y plus six minus one का होल स्क्वायर, डिनोमिनेटर में थ्री, थ्री थ्री जार नाइन, ठीक है, तो नाइन एक्स स्क्वायर लिख दिया, plus six x plus six, x की प्लेस पर ये रखना है, तो रखा हमने root y plus six minus one upon three, ठीक है, इसके बाद minus five as it is, clear. ये नाइन से ये nine cancel, three to jar six, ठीक है। अब आप देखें अगर आप ए माइनस बी का होल स्क्वायर ओपन करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर कर रही हूँ मैं, इसका स्क्वायर करेंगे तो रूट से आपका स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो गया y plus six a square plus b square minus two a b, ठीक, इसको सॉल्व कर लिया मैंने, ठीक है। इसके बाद आगे देखें तो यहाँ क्या बचेगा आपका रूट, सॉरी टू है ना ये, two into root y plus six, तो two into root y plus six, two one jar two minus five, तो ये हो जाएगा आपका two into root y plus six, इससे ये कैंसिल हो गया प्लस के माइनस से, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बचा है Y six plus one seven, minus five minus two minus seven, minus seven से प्लस का सेवन कट गया, क्या बचा वाई, क्या आ गया आई वाई। तो ये कुछ कैलकुलेशन है जो आपको करते आना चाहिए, बट मैंने आपको करके बता दिया है, तो आप इसको नोट कर लीजिए। हो सकता है थोड़ा हौच पौच हो गया हो, लेकिन खैर आप ट्वेल्थ में आप तो इतना तो कर ही लेंगे, ठीक है। तो ये आ गया y, कैसे आया मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। तो अब मैं लिख रही हूँ डायरेक्ट y। तो ये करने पे हमको मिल गया y आई वाई, तो बात ही खत्म हो गई। गॉफ आपका x आ गया, फॉग आपका y हो गया, मतलब जो फंक्शन है फंक्शन इज इन्वर्टिबल, और जो f इनवर्स y है वो क्या आ जाएगा आपका, ये root y plus six minus one upon three, और यही प्रूव करना था, कर दिया, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया है, नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में बस इतना ही करेंगे, कुछ क्वेश्चन और बचे हुए हैं जो हम देखेंगे अगली क्लास में। सो आई होप कि आज की क्लास में मैंने जो क्वेश्चन आपको समझाया वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे, वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।